नमस्कार, आज के वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपके लिए सबसे बेस्ट मॉइस्चराइज़र कौन सा है। ऐसे तो बाज़ार में बहुत सारे मॉइस्चराइज़र मिलते हैं, उसकी जो प्राइस होती है वो भी डिफरेंट होता है, उसका टाइप्स भी डिफरेंट होता है। तो ये बहुत ही कंफ्यूजिंग रहता है कि हम कौन सा मॉइस्चराइज़र चूज़ करें। तो आज मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि आपके लिए कौन सा मॉइस्चराइज़र बेस्ट है। दूसरा, जब भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं तो वो आपको स्किन टाइप को तो फ्रेंडली होना ही चाहिए, लेकिन वो पॉकेट को भी फ्रेंडली होना चाहिए, क्योंकि आज बाज़ार में बहुत सारे कॉस्टली मॉइस्चराइज़र भी मिल रहे हैं। ज़्यादातर केस में इसकी ज़रूरत जो है वो नहीं रहती है। मॉइस्चराइज़र जो है वो स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर हम अच्छे से मॉइस्चराइज़र नहीं लगाते तो स्किन हमारी ड्राई, डल, डिहाइड्रेटेड हो जाती है और उसमें रिंकल्स भी बहुत जल्दी आ जाते हैं। dry skin की कैसे हमें केयर करनी चाहिए उसके लिए अलग से मैंने वीडियो बनाया है, ऊपर दी गई लिंक के थ्रू आप वो वीडियो को देख सकते हैं। मॉइस्चराइज़र लगाने से आपकी स्किन जो है सॉफ्ट रहेगी, smooth रहेगी, सपल रहेगी, हेल्दी एंड यंग रहेगी। मैं ऐसे स्किन और हेयर रिलेटेड एजुकेटिव और इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता हूँ। ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र बताऊंगा, वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो ये वीडियो को आप लास्ट तक देखना मत भूलिए। ये जो भी मॉइस्चराइज़र मैं बताने जा रहा हूँ वो सारे मॉइस्चराइज़र की जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में जो है वो बताई है, तो आप वहाँ से क्लिक करके भी मॉइस्चराइज़र जो है उसके डिटेल के बारे में जान सकते हैं। आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि जो dry skin होती है उसके लिए कौन से मॉइस्चराइज़र बेस्ट रहते हैं। आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी स्किन ड्राई है? तो जब भी आप फेस वॉश करते हैं उसके बाद तुरंत आपकी स्किन बहुत ही ड्राई हो जाती है, खींचती है, उसमें कई बार वाइट वाइट हो जाता है या ड्राई डेड स्किन हो जाती है, तो उसका मतलब कि आपकी स्किन है वो ड्राई है। तो dry skin के लिए जो बेस्ट मॉइस्चराइज़र है उसमें सबसे पहला है Cetaphil Moisturising Cream. दूसरा जो मॉइस्चराइज़र जो है वो वैसलीन का डीप रिस्टोर क्रीम जो आता है। तीसरा जो है वो निविया का जो बॉडी लोशन आता है dry skin के लिए वो है। चौथा मॉइस्चराइज़र जो है वो Excela max करके जो आता है सिप्ला का है वो है, ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चराइज़र है। और लास्ट में जो dry skin के लिए जो बेस्ट मॉइस्चराइज़र है वो एलोवेरा क्रीम है, ये ग्लेनमार्क कंपनी का है। तो ये जो मॉइस्चराइज़र मैंने बताया dry skin के लिए, इनमें से कोई भी एक मॉइस्चराइज़र जो है वो आप यूज़ कर सकते हो। जब भी आप मॉइस्चराइज़र यूज़ करो तो उसमें ये देखना ज़रूरी है कि जो उसमें बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्रेगनेंस नहीं होनी चाहिए। बहुत ज़्यादा जब स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है उसका मतलब कि उसके लिए जो केमिकल्स है वो भी ज़्यादा यूज़ की गए हैं। जब भी हम dry skin के लिए मॉइस्चराइज़र चूज़ करते हैं तो वो ऑयल बेज और क्रीम बेज होना चाहिए। आइए अब हम देखते हैं कि oily skin के लिए कौन से मॉइस्चराइज़र बेस्ट है। ज़्यादातर यही बिलीफ रहता है कि oily skin के लिए मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हर एक स्किन टाइप के लिए मॉइस्चराइज़र जो है वो बहुत ज़रूरी है।
oily skin के लिए जो भी मॉइस्चराईजर होना चाहिए वो नॉन कॉमेडोजेनिक होना चाहिए, दैट मीन्स कि वो पिंपल्स नहीं करना चाहिए। वो ऑयल फ्री वाटर बेस्ड होना ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो ऑयल बेस ज़्यादा होगा तो उससे पिंपल्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। कई मॉइस्चराईजर ऐसे भी है कि वो ऑयल को भी कंट्रोल करता है और मॉइस्चराईजर प्रोवाइड करता है। तो आइए हम हम देखते हैं कि oily skin के लिए मॉइस्चराईजर कौन सा बेस्ट है। उसमें सबसे पहला जो है वो सिप्ला का जो एक्सेला क्रीम आता है वो है। दूसरा जो है वो इप्का कंपनी का जो एक्ने ओसी जो क्रीम है, ये जो है वो ऑयल कंट्रोलिंग मॉइस्चराईजर है। तीसरा जो है वो क्लीन एंड क्लियर का ऑयल फ्री जो मॉइस्चराईजर रहता है वो है। चौथा मॉइस्चराईजर जो पॉन्ड्स का सुपर लाइट जेल है ये है, ये भी बहुत अच्छा मॉइस्चराईजर है। और Sebamed का जो क्लियर केयर जेल आता है इसमें हाइलोरोनिक रहता है, ये भी बहुत अच्छा मॉइस्चराईजर है। अगर आपकी स्किन नॉर्मल और कॉम्बिनेशन है, दैट मीन्स कि वो विंटर में थोड़ी हल्की सी ड्राई हो जाती है, समर में थोड़ा ऑयली हो जाता है, तो ऐसे केस में जो मॉइस्चराईजर जो है वो कौन से यूज़ करने हैं वो हम देखेंगे। इसमें आप Cetaphil Moisturizer लोशन जो All Skin टाइप के लिए रहता है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरा जो Venusia लोशन जो आता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। तीसरा मॉइस्चराईजर जो आप यूज़ कर सकते हो वो न्यूट्रोजीना का हाइड्रो बूस्ट जेल मॉइस्चराईजर जो होता है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। जो भी आप मॉइस्चराईजर लगाते हो उसको आप दिन में दो से तीन बार लगाइए और ज़्यादातर केस में सुबह में बाथ लेने के बाद या फेस वॉश करने के बाद आप मॉइस्चराईजर लगाएंगे, ताकि उस टाइम पे स्किन में थोड़ी हल्की सी नमी रहती है तो मॉइस्चराईजर की जो इफेक्ट है वो बहुत ही अच्छी रहेगी और बहुत ही लंबे टाइम तक रहेगी। लास्ट में हम देखते हैं कि जो sensitive skin होती है उसके लिए कौन सा मॉइस्चराईजर यूज़ करना चाहिए। जो sensitive skin होती है उसमें ज़्यादातर जो प्रोडक्ट है वो सूट नहीं होते हैं। इसके लिए मैं आपको एडवाइस करूंगा कि आप अपने जो डर्मेटोलॉजिस्ट स्किन स्पेशलिस्ट है उनको एक बार बता के जो आपके लिए बेस्ट है वो मॉइस्चराईजर यूज़ करिए। ऐसे sensitive skin में आप जो है वो Sebamed का जो Moisturizer cream जो आता है sensitive skin के लिए वो आप यूज़ कर सकते हैं। Cetaphil का जो Moisturizer cream आता है sensitive skin के लिए वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरा जो है वो मॉइस्चरेक्स सॉफ्ट क्रीम जो है सन फार्मा का वो आप यूज़ कर सकते हो। इसमें कोई भी टाइप के फ्रेगरेंस और दूसरे केमिकल्स जो है वो ऐड नहीं किए हुए हैं। और लास्ट में sensitive skin है तो जो cold press virgin coconut oil जो आता है वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये जो पैकिंग वाले मॉइस्चराईजर जो है वो आप यूज़ नहीं करना चाहते और अगर आपको कोई होम बेस्ड मॉइस्चराईजर चाहिए तो जो कोकोनट ऑयल जो रहता है वो सबसे बेस्ट मॉइस्चराईजर रहता है। कोकोनट ऑयल जो है वो सुबह में बाथ लेने के बाद और रात को आप सोने से पहले लगा दीजिए। इसके अलावा दूसरे जो नेचुरल ऑयल है वो भी आप लगा सकते हो। ये लगाने में दिक्कत यही रहती है कि ये थोड़ा चिपचिपा फील होता है और हमारे कपड़े, चादर और जो होता है उनको भी ये स्टेन कर सकता है। एक बात आप ध्यान में रखिए कि मॉइस्चराईजर जो है वो आपको रेगुलर बेस पे लगाना है। ऐसा नहीं है कि चलो विंटर में लगाया फिर छोड़ दिया। जितना आप रेगुलर मॉइस्चराईजर लगाएंगे तो उसकी एक एंटी एजिंग इफेक्ट भी है।
मॉइस्चराईजर जो है वो बेस्ट एंटी एजिंग है। इसके अलावा एंटी एजिंग में हम क्या कर सकते हैं उसके लिए अलग से एक वीडियो है, वो आप ऊपर दी गई लिंक में देख सकते हैं। लास्ट में आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप कौन सा मॉइस्चराईजर यूज़ करते हैं। अगर और कोई भी आपको मॉइस्चराईजर रिलेटेड क्वेरी और क्वेश्चन है तो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। ये वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.